प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचनमाला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
प्रभु के नाम की स्तुति हो। प्रभु ने एक और मौका इस तरह से दिया, उसके लिए मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूँ। जैसा ब्रदर रवि डेविड ने अनाउंस किया, आज से हम एक नया विषय स्टार्ट कर रहे हैं और वो है प्रभु के वचन की पवित्र बाइबल की व्याख्या किस तरह से करें। जब ये पूछा जाता है कि पवित्र बाइबल की व्याख्या कैसे करनी है, तो ज्यादातर मसीहियों का जवाब होता है, अरे व्याख्या की क्या जरूरत है, बाइबल पढ़ो और समझ लो, और व्याख्या वगैरह की क्या जरूरत है। हम मसीहियों को कोई भी विषय इस तरह से अपने इमोशन के आधार पर कभी नहीं डिसाइड करना है। ये जो जवाब है, अरे क्या व्याख्या व्याख्या, बाइबल पढ़ो और बस उसको समझ लो, उसमें क्या है, कोई बच्चा भी समझ सकता है। ये जो स्टेटमेंट है ये बेसिकली इमोशंस, भावनाओं में बहकर बोलने की बात है। मसीही व्यक्ति किसी भी बात को करना है या नहीं करना है, कैसे करना है कैसे नहीं करना है, इसका निर्णय अपने अपनी भावनाएँ या इमोशंस के आधार पर नहीं करता है। तो पहली गलती तो वहाँ यह हो रही है कि हम भावना में बहकर बात कर रहे हैं। दूसरी गलती ये कर रहे हैं कि इस विषय के ऊपर प्रभु का वचन क्या कहता है उसकी तरफ मुड़कर कई बार हम नहीं देखते हैं। आज मैं आपके ध्यान में सबसे पहले लूका रचित शुभ संदेश 24वें अध्याय के 25वें पद को आपके ध्यान में लाना चाहता हूं। लूक 24 का 25। घटना मैं आपको याद दिला दूं, प्रभु यीशु पुनर्जीवित हो गए, और उसके बाद इम्माउस के रास्ते दो शिष्य जो जा रहे थे, प्रभु उनके पीछे हो लिए और दोनों शिष्य बहुत उत्साह से बात कर रहे थे। प्रभु ने पूछा कि क्यों ये तो बताओ कि तुम लोग किस विषय पे चर्चा कर रहे हो? तो वो लोग चौंक गए कि अरे कमाल की बात करते हो, आ, तुम अकेले एक ऐसे व्यक्ति हो क्या जिसको नहीं मालूम कि हमारे बीच में क्या हुआ है? हम उस यीशु नाम के व्यक्ति की चर्चा कर रहे हैं। हमने तो सोचा था कि वो व्यक्ति ऐसा करेंगे, ऐसा करेंगे, ऐसा करेंगे, लेकिन यहूदियों ने उनको जान से मार डाला। और ताजुब की बात यह है कि कुछ स्त्रियाँ कहती हैं कि वो तो पुनर्जीवित हो गए। 25वें पद में, लूक 24 के 25 में प्रभु ने उनको क्या जवाब दिया ये हम देखते हैं। तब प्रभु ने उनसे कहा, हे निर्बुद्धियों और भविष्यवक्ताओं की सब बातों पर विश्वास करने में मंदमतियों। दो शब्दों का प्रयोग प्रभु ने किया है। मराठी बाइबल में तुम्ही अतिमूर्ख आणि मंद आहात, यहाँ पर भी अतिमूर्ख और मंद दो शब्दों का उपयोग मराठी में आया है। निर्बुद्धि, मंदमती मतलब जो बुद्धि के मामले में स्लो है। उसके बाद 27वें पद में हम देखते हैं, तब प्रभु ने मूसा से और सब भविष्यवक्ताओं से आरंभ करके सारे पवित्र शास्त्र में से अपने विषय में की गई बातों का अर्थ समझा दिया। तो प्रभु का वचन हमको ये बात स्पष्ट बताता है कि प्रभु के वचन में ऐसी बहुत सारी बातें हैं जिनका अर्थ समझाना जरूरी है और बिना अर्थ समझाए लोग उसका अर्थ नहीं समझते हैं। जो लोग जिन्होंने अभी अभी ज्वाइन किया है, मैं उनको याद दिलाना चाहता हूं, जैसा अनाउंस किया था, हम पवित्र बाइबल की व्याख्या कैसे करें ये विषय हम कवर कर रहे हैं और उसके लिए हमने रेफरेंस के रूप में लूका रचित शुभ संदेश 24वें अध्याय के 25 से लेकर या 25 और 27 को पढ़ा। 27वें पद में हम देखते हैं कि प्रभु ने व्याख्या करके उनको बताई, अपने विषय की बातों का अर्थ उन्हें समझाया। इससे ये बात बिल्कुल स्पष्ट है कि प्रभु ने साढ़े तीन साल तक इन शिष्यों को फेस टू फेस, मुखामुख ये बात समझाई थी कि प्रभु को सूली पर जाना ज़रूरी है। और प्रभु ने उनको ये बात भी समझाई थी कि तीन दिन और तीन रात के बाद वे पुनर्जीवित हो जाएँगे। इसके बावजूद प्रभु की मृत्यु के बारे में उनको अफसोस हो रहा था। पुनर्जीवित होने के बारे में स्त्रियों ने खबर दी तो उनको विश्वास ही नहीं हो रहा था। मुख्य कारण क्या है? साढ़े तीन साल प्रभु का वचन प्रभु ने समझाया, इसके बाद भी उनको बात समझ में नहीं आई थी। इसके आधार पर हमको ये अच्छी तरह से समझ लेना चाहिए कि प्रभु के वचन में ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो आसानी से समझ में आ जाती हैं, लेकिन ऐसी भी बहुत सारी बातें हैं जो आज़ादी आसानी से समझ में नहीं आती हैं। और इस कारण प्रभु के वचन की व्याख्या करना ज़रूरी है, किस तरह से व्याख्या करें। यहाँ एक चीज़ और मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि उन लोगों ने सही व्याख्या नहीं की या सही व्याख्या कर नहीं पाए थे, उसके बारे में प्रभु ने कहा कि भविष्य वक्ताओं की सब बातों पर विश्वास करने के लिए निर्बुद्धि और मंदमती। तो प्रभु के वचन को यदि ठीक से समझाया जाए तो भी कई बार हमको समझ में नहीं आता है। और हम लोग जो व्यक्ति हमें प्रभु का वचन समझा सकते हैं, उन व्यक्तियों को अप्रोच करने के बदले हम अपनी बुद्धि से उन बातों को सोचते हैं। और जब हम महज मनुष्य की बुद्धि से उन बातों को सोचते हैं तो कई बातें समझ में नहीं आती हैं और उसका परिणाम यह होता है कि प्रभु का वचन या प्रभु के वचन की बहुत अधिक महत्वपूर्ण बातें कई बार बिना समझे रह जाती हैं। और यदि प्रभु के वचन की महत्वपूर्ण बातें बिना समझे रह जाती हैं तो दो परेशानी है। पहली बात, प्रभु हमको निर्बुद्धि और मंदमती कहते हैं। नंबर दो, प्रभु के वचन से जो महत्वपूर्ण बातें हमें समझनी हैं और समझकर जिनको अपने जीवन में व्यवहार में लाना है, वो नहीं ला पाते। उसका परिणाम हमारा मसीही जीवन जो है वो सफ़र करता है, वो कमज़ोर हो जाता है। और मसीही जीवन जब कमज़ोर हो जाता है तो विश्वास करने के बाद एक शिशु के रूप में हमने आत्मिक जीवन में जो जन्म लिया था, वहाँ से शिशु, बालक, प्रौढ़ और परिपक्व व्यक्ति इन स्टेजों तक जाने में बड़ी अड़चन आती है।
मैं बात याद दिला दूँ कि जब एक बच्चा पैदा होता है तब सिर्फ दूध पी पाता है, लेकिन धीरे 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 दूध के साथ उसको थोड़ा सा फल या अन्य ठोस पदार्थ दिए जाते हैं। आजकल के आधुनिक जीवन में सीरियल्स देने का प्रचलन हो गया है, लेकिन बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता चला जाता है वैसे वैसे उसको और अधिक ठोस भोजन देने लगते हैं। एक मसीही विश्वासी के साथ बिल्कुल ऐसा ही है। जैसे जैसे वो अपने जीवन में प्रोग्रेस करता है उसको ऐसा भोजन लेना चाहिए जिसे कल वो चबा नहीं पाता था लेकिन आज चबा सकता है। जिसका मतलब यह है कि कल तक जिस बात को वो समझ नहीं पाता था आज उसे समझना जरूरी है और कल उससे भी अधिक बात समझना जरूरी है। और यदि इस तरह का बदलाव हमारे जीवन में आना है तो हमें खुद ये बात जाननी चाहिए कि प्रभु के वचन की व्याख्या किस तरह से करें। इससे संबंधित हम एक बहुत ही क्रमबद्ध तरीके से अध्ययन करेंगे और इस अध्ययन को आरंभ करने के लिए हम इब्रानियों की पत्री पहला अध्याय उसके शुरू के दो पद पढ़ेंगे। इब्रानियों की पत्री पहला अध्याय एक और दो पद में हम पढ़ते हैं, पूर्व युग में परमेश्वर ने बाप दादों से थोड़ा थोड़ा करके और भांति भांति से भविष्यवक्ताओं के द्वारा बात करके इन अंतिम दिनों के अंत में हमसे पुत्र के द्वारा बातें की। इस बात को हम ध्यान दें कि पहले पद में बातें करके, दूसरे पद में बातें की, ये दोनों पद हमें इस बात को याद दिलाते हैं कि परमेश्वर मनुष्यों के साथ वार्तालाप करने और वार्तालाप के द्वारा मनुष्यों को उनके आत्मिक जीवन से संबंधित जानकारी देना चाहते हैं। ये मैं इसलिए जोर देकर बोलना चाहता हूँ कि आज दुनिया में बारह मुख्य धर्म हैं और उसके अलावा बहुत सारे छोटे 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 धार्मिक ग्रुप हैं। इनमें से बहुत सारे ग्रुप्स में लोगों का ये विश्वास है कि परमेश्वर मनुष्यों से किसी भी तरह का संपर्क नहीं रखते हैं और जब संपर्क नहीं रखते तो मनुष्य के साथ आशय, आइडियाज शेयर भी नहीं करते हैं। तो इस तरह के बहुत सारे धर्म हमारे चारों तरफ है जिनका ठोस विश्वास है कि सर्वेश्वर मनुष्य को किसी तरह की जानकारी नहीं देते हैं और इसलिए मनुष्य को अपने स्वयं के प्रयत्न के द्वारा सच्चाई को ढूंढ निकालना चाहिए। लेकिन प्रभु का वचन इब्रानी की पत्री पहले अध्याय के एक और दो में कम से कम दो बार यह कहता है कि परमेश्वर ने हमसे बातें की हैं। इन, इस पदों के डिटेल में अभी हम नहीं जाएँगे, लेकिन ये दो पद इसको पर्याप्त रूप से स्पष्ट करते हैं कि परमेश्वर ने हमसे बातें की हैं। और प्रभु का वचन इसके अलावा और भी कई जगह इस बात को दोहराता है, लेकिन प्रभु के वचन से ही हम एक बात देखते हैं, प्रभु ने हमसे मनुष्यों से बातें की हैं, मनुष्यों को जानकारी दी है, लेकिन प्रभु ने जो जानकारी दी है मनुष्य उसको समझता है क्या, समझ सकता है क्या? समझ सकता है, लेकिन एक थोड़ी सी परेशानी यह है कि मनुष्य के अंदर जो पाप स्वभाव है उसके कारण समझने के बदले उसका उल्टा भी हो सकता है। तो प्रभु के वचन को समझने के बदले कम से कम तीन उल्टी बातें हो सकती हैं। पहला, प्रभु के वचन की गलत व्याख्या हो सकती है। दूसरी बात, प्रभु के वचन की हम व्याख्या कर रहे हैं लेकिन हमको ही गलतफहमी हो रही है। तीसरी बात, ऐसा भी हो सकता है कि व्याख्या करने की कोशिश कर रहे हैं और हमको ए बी सी डी समझ में नहीं आ रहा है। तो प्रभु अपना वचन हमको देते हैं जिससे कि हम वचन को समझें, सही व्याख्या करके सही मतलब समझें, लेकिन उसके विरुद्ध तीन संभावनाएँ हो सकती है। मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूं, क्योंकि हम में से कोई भी व्यक्ति इन तीनों संभावनाओं में फंस सकता है और फंसने का परिणाम यह होगा कि हम प्रभु के वचन को नहीं समझ पाएँगे, और यदि प्रभु के वचन की महत्वपूर्ण बातों को नहीं समझेंगे तो हमको ही आत्मिक जीवन में नुकसान होगा। तो प्रभु के वचन की व्याख्या में तीन मुख्य गलतियाँ जो हो सकती हैं, उसमें से पहली गलती यह है कि प्रभु के वचन की गलत ही व्याख्या कर दी। नंबर दो, व्याख्या तो कर रहे हैं लेकिन उसकी जो असली व्याख्या है उसके बदले हमको गलत फहमी हो रही है और गलत फहमी में हम गलत व्याख्या कर रहे हैं। पहला जानबूझ के गलत व्याख्या, दूसरा पॉइंट अनजाने गलत व्याख्या, और तीसरी संभावना है कि व्याख्या करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, लेकिन कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। इन तीनों बातों के बहुत सारे उदाहरण हम प्रभु के वचन में देखते हैं। प्रभु के वचन की गलत व्याख्या का एक उदाहरण हम देखते हैं उत्पत्ति की पुस्तक तीसरे अध्याय में। उत्पत्ति की पुस्तक तीसरे अध्याय में पहले पद से हम पढ़ते हैं, यहोवा परमेश्वर ने जितने जंगली पशु बनाए थे उनमें सर्प धूर्त था और उसने स्त्री से कहा, क्या सच है? हम उन पदों को जानते हैं। चौथे पद में हम देखते हैं, तब सर्प ने स्त्री से कहा, तुम निश्चय ना मरोगे। परमेश्वर ने कहा मर जाओगे। सर्प उसकी व्याख्या करता है, तुम निश्चय ना मरोगे, बल्कि परमेश्वर आप जानते हैं कि जिस दिन तुम उसका फल खाओगे उसी दिन तुम्हारी आँख खुल जाएगी और तुम भले बुरे का ज्ञान पाकर परमेश्वर के तुल्य हो जाओगे। परमेश्वर ने बहुत क्लियरली बोल दिया था कि जिस दिन खाओगे उसी दिन मर जाओगे, लेकिन सर्प उसकी व्याख्या इस तरह से करता है, नहीं नहीं नहीं, परमेश्वर ने जो कहा है उसको तुमने नहीं समझा है और परमेश्वर ने जो कहा आ, वो सही नहीं है। असली बात यह है कि उसको खा लो तो तुम्हारी आँखें खुल जाएँगी और तुम परमेश्वर के तुल्य हो जाओगे। परिणाम क्या हुआ? छठे पद में हम देखते हैं, स्त्री ने देखा कि उस वृक्ष का फल खाने में अच्छा है। बिना खाए ये बात कैसे पता चली कि फल खाने में अच्छा है? अभी आते हैं उस पर। देखने में मन भाव, हाँ आँखों से तो दिखता है, लेकिन खाने में अच्छा है कैसे पता चला? बुद्धि देने के लिए चाहने योग्य कैसे पता चला? नहीं पता चला। लेकिन प्रभु के वचन को जब कोई व्यक्ति तोड़ मरोड़ कर उसकी व्याख्या करता है, तब सबसे पहले वो जाकर मनुष्य की भावनाओं को, इमोशंस को स्पर्श करता है। और जब इमोशन को स्पर्श किया तो स्त्री ने देखा, अरे बाप रे, देखने में कितना मनभाव है। उसके बाद कुछ नहीं सोचा, बाकी तो उसकी बुद्धि ने अपने आप सजेस्ट किया कि बुद्धि देने के लिए भी अच्छा है और आ, उसके अलावा आ, खाने में भी अच्छा है।
मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, मैं ये याद दिलाना चाहता हूँ कि दुनिया में जो पहला पाप हुआ था, उस पाप का कारण ये था कि किसी ने, हम जानते हैं वो कौन है, प्रभु के वचन की तोड़ मरोड़ कर व्याख्या की और तोड़ मरोड़ कर जब व्याख्या की तो स्त्री उसमें फंस गई। आप कहेंगे कि ठीक है ब्रदर, ये बात हम समझ गए, लेकिन ये तो शैतान ने तोड़ मरोड़ के व्याख्या की, लेकिन मैं और आप जब व्याख्या करेंगे तब तोड़ मरोड़ के थोड़ी व्याख्या करेंगे। हाँ, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, हम लोग तोड़ मरोड़ के व्याख्या नहीं करेंगे। लेकिन एक बात मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि हम में से हर व्यक्ति प्रभु के वचन को पढ़ता है और उसको समझने की कोशिश करता है, लेकिन हम में से हर व्यक्ति अन्य लोगों के द्वारा प्रभु के वचन को जो सिखाया जाता है वो भी तो बहुत सुनते हैं, बहुत सुनते हैं। और आजकल तो जूम के कारण प्रभु के वचन के टीचिंग की भरमार हो गई है और इसलिए हम लोग बहुत सुनते हैं, क्योंकि काफी फ्री टाइम भी हम लोगों के पास निकल आया है। और जब प्रभु के दास प्रभु के वचन की टीचिंग देते हैं तो उसके बीच में आके ऐसे भी बहुत सारे लोग प्रभु के वचन को सिखाने की कोशिश कर रहे हैं जो जहरीली बीज बो रहे हैं। याद है प्रभु यीशु ने वो उदाहरण दिया था कि घर के मालिक, मालिक के आदेश से अच्छे बीज बो दिए गए, लेकिन जब सब लोग सो रहे थे उस समय दुश्मन आकर उनके बीच में जंगली बीज भी बो गया। दासों ने आके कहा कि मालिक, हमने तो असली बोया था, अच्छे बीज बोए थे, अब तो जंगली बीज भी आ गए हैं। ये किस बात को दिखाता है? ये इस बात को दिखाता है कि जहाँ भी प्रभु के वचन की खरी खरी शिक्षा दी जाती है, वहाँ पर अवसर देखकर शैतान और उसके दास लोग प्रभु के वचन की शिक्षा को, गलत शिक्षा को भी फैला देते हैं। और इसका परिणाम क्या होता है कि लोगों को बहुत अधिक प्रभु के वचन के बारे में गलतफहमी होती है। तो इसलिए मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, जब मैं उत्पत्ति से उदाहरण दे रहा हूँ तो कहीं ऐसा ना सोचें कि वो तो शैतान था, हम स्वयं व्याख्या करते हैं तब यह गड़बड़ नहीं होगा।
पहली बात, हव्वा ने भी तो स्वयं व्याख्या की, इसीलिए तो गड़बड़ हो गया। दूसरी बात यह है कि जहाँ भी प्रभु के वचन का अच्छा बीज बोया जाता है, वहाँ अवसर पाकर बहुत ही चालाकी से शैतान आकर प्रभु के वचन की गलत व्याख्या का बीज बो देता है और मंडली में जो कमज़ोर लोग हैं, उनके दिल में वो काम कर जाता है और वे लोग विश्वास से भ्रष्ट हो जाते हैं। ये भी देखा गया है कि स्थानीय मंडलियों में यदि कुछ लोग अपने विश्वास से भ्रष्ट हो जाते हैं तो उनके प्रभाव में अन्य लोग भी धीरे धीरे भ्रष्ट होने लगते हैं। कारण यह है कि हम जिस व्यक्ति से प्रेम करते हैं, वो व्यक्ति जब कोई गलत बा, गलत बात प्रभु के वचन से सिखाता है तो उसका मुँह देखकर उसके खंडन खंडन की इच्छा नहीं होती है। खासकर भारतीय समाज में, जहाँ हम सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और खंडन नहीं करते तो उसका परिणाम क्या होता है कि वो और लोगों में फैलता है, वहाँ से हमारे पास आता है। तब हमको भी लगता है कि अरे जाने दो क्या सही क्या गलत, जिसकी जो इच्छा है उसको विश्वास करने दो। मैं, आप सब लोग जानते हैं, मैं एक बाइबल स्कूल अध्यापक हूँ और एक से अधिक ब्रदरन बाइबल स्कूल्स में पढ़ा चुका हूँ। अब तो लगभग बंद कर दिया है। इनमें एक बाइबल स्कूल में एक बार जब सारे अध्यापक बैठकर चर्चा कर रहे थे कि बहुत अधिक गलत शिक्षाएँ फैल रही हैं और अध्यापकों के बीच में भी कुछ लोग गलत शिक्षाएँ क्लासरूम में उतार रहे हैं तो प्रिंसिपल ने खड़े होकर कहा कि अरे, जिसकी जो इच्छा है पढ़ाने दो, उन बच्चों को चांस दो कि वे उसमें से सही गलत अपने आप चुन लें। दो या तीन जो सीनियर अध्यापक, चेयरमैन वगैरह थे, सबने यही बात दोहराई कि अरे, काहे को रोक टोक करते हो, यदि कोई गलत सलत पढ़ा रहा है पढ़ाने दो, बच्चों को अपने आप चूज़ करने दो। ये प्रभु नंबर वन, ये प्रभु के वचन के विरुद्ध है। प्रभु का वचन खासकर यहूदा की पत्री में इस बात को स्पष्टतया बताता है कि जो प्रभु के वचन को गलत सलत पढ़ाता है उसका खंडन करके उसको दबा देना चाहिए। दूसरी बात यह है, गलत बात यह है, यदि हम सोचते हैं कि गलत सलत सब जो है विद्यार्थियों के सामने रख दो, उसमें से वो लोग अपने आप सही चूज कर लेंगे, तो ये ना तो पुराने नियम के इतिहास से मैच करता है, ना ही नए नियम के उपदेशों से मैच करता है, क्योंकि नए नियम में बार-बार ये बात स्पष्ट कही गई है कि जब लोग गलत टीचिंग्स को एक्सपोज होते हैं, जब उसका प्रभाव उन पर पड़ता है, तो सही जो शिक्षा है उसके बदले लोग गलत शिक्षा अधिक चूज करते हैं। तो इस कारण प्रभु के वचन की के व्याख्या की जब बात आती है तो हमें ये समझ लेना चाहिए कि जब भी प्रभु का वचन सही रीति से और खरा खरा सिखाया जाता है तो परमेश्वर के विरोधी लोग आकर प्रभु के वचन के विरोधी शिक्षाएँ लोगों के बीच में बहुत ही चालाकी से फैला देंगे। और इस कारण हम में से हर व्यक्ति को मालूम होना चाहिए कि प्रभु के वचन की व्याख्या कैसे करनी है, जिससे कि यदि कोई प्रभु के वचन की गलत व्याख्या करता है तो हमें तुरंत समझ में आ जाए कि ये गलत कर रहा है। क्या गलती कर रहा है ये समझ में ना आए तो भी कम से कम इतना तो समझ में आ जाना चाहिए कि ये प्रभु के वचन की गलत व्याख्या कर रहा है। दूसरी संभावना, तो पहला पॉइंट, प्रभु के वचन को लोग जानबूझकर मोड़ तोड़कर गलत व्याख्या करके हमारे बीच में फैला सकते हैं, इसलिए हमें सही व्याख्या कैसे करनी है ये आना चाहिए। दूसरी बात, कई बार प्रभु के वचन में जो बात कही गई है उसको सुनते तो कान से हैं, सोचते अपने घुटने से हैं। परिणाम क्या होता है कि प्रभु का वचन समझ में ही नहीं आता है। इवन प्रभु के स्वयं के जो शिष्य जो प्रभु के साथ जान देने के लिए तैयार हो गए थे, इवन उनके जीवन में ऐसी घटनाएँ हम देखते हैं। उदाहरण के लिए इसी पुस्तक के लूका के शुभ संदेश, लूका का शुभ संदेश 22वां अध्याय 35 और 36 में प्रभु यीशु ने एक प्रस्ताव दिया था। ताज्जुब की बात है कि 2000 साल के बाद भी विश्वासी कई बार इस प्रस्ताव की उल्टी व्याख्या करते हैं। लूका 22, 35 और 36 में हम पढ़ते हैं, और प्रभु ने उनसे कहा कि जब मैंने तुम्हें बटुए और झोली और जूते बिना भेजा था तो क्या तुमको किसी वस्तु की घटी हुई थी? उन्होंने कहा, किसी वस्तु की नहीं। प्रभु ने उनसे कहा, परंतु अब जिसके पास बटुआ हो ले ले, झोली भी ले ले, और जिसके पास तलवार ना हो वो अपने कपड़े बेचकर एक तलवार मोल ले।
मेरा अनुमान है कि आज जितने लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, हम में से हर व्यक्ति ने ये जो प्रस्ताव है इसे सैकड़ों बार सुना है। प्रभु ने कहा कि ना तो बटुआ लो, ना झोली लो, ना जूता लो और जाओ, और वो लोग गए और उन्हें किसी बात की घटी नहीं। लेकिन अब अपनी मृत्यु से पहले प्रभु कहते हैं कि बटुआ हो ले लो, झोली हो ले लो, और यदि तलवार ना हो तो कपड़े बेच के जो है एक मोल, मतलब किसी भी कीमत पर तुम्हारे पास तलवार होनी चाहिए। उसकी पृष्ठभूमि प्रभु ने आम, मत्ती रचित सुसमाचार चौथे अध्याय की उन्नीस में कि आ, मैं तुमको मनुष्यों को पकड़वाने वाला मछुआरा बनाऊँगा। लेकिन ये लोग इसको नहीं समझ पाए। उन लोगों ने दो तलवारों का इंतजाम कर लिया। उसके बाद हम देखते हैं आ, कि लूक 22 के उनतालीस में क्या हुआ। लूक 22 के उनतालीस में हम देखते हैं, प्रभु के साथियों ने जब देखा कि क्या होने वाला है, तब पूछा, हे प्रभु, क्या हम तलवार चलाएँ? अभी कुछ ही देर पहले तो प्रभु ने कहा था कि तलवार खरीद लेना, तो क्या हम तलवार चलाएँ? और उनमें से एक ने महायाजक के दास पर तलवार चलाकर उसका दहना कान उड़ा दिया। तो कुछ ही देर पहले, कुछ घंटों पहले जब प्रभु ने कहा था कि तलवार ले लेना, और उन्होंने कहा कि प्रभु दो तलवार हैं, तो प्रभु ने कहा कि बस बस बस। तब भी उन्होंने नहीं समझा कि प्रभु के कहने का मतलब क्या है। बाईसवें पद में हम देखते हैं मत्ती, ए, लूक, अ, मत्ती छब्बीस के बावन में, आई एम सॉरी, लूका में डिटेल्स नहीं है। लूका में सिर्फ इतना कहा गया है कि महायाजक के दास पर चलाकर उसका कान उड़ा दिया, लेकिन मत्ती छब्बीस के बावन में हम देखते हैं, तब यीशु ने उससे कहा, अपनी तलवार म्यान में रख लो, क्योंकि जो तलवार चलाते हैं वे सब तलवार से नाश किए जाएँगे। जब हम प्रभु के इस प्रस्ताव को पढ़ते हैं तब एक बात स्पष्ट हो जाती है कि प्रभु ने अपने शिष्यों से जब कहा था कि जिसके पास तलवार नहीं है वो कपड़े बेचकर एक तलवार ले ले, तो उसका मतलब निश्चित रूप से यह नहीं था कि तलवार चलाना है। प्रभु का मकसद कुछ और था।
इस बात को मत्ती 26 के चौवन में प्रभु और अधिक स्पष्ट करते हैं। मत्ती 26 के चौवन में प्रभु कहते हैं, परंतु पवित्र शास्त्र की वे बातें कि ऐसा होना अवश्य है, किस तरह से पूरी होगी? प्रभु ने शिष्यों से, अरे तुम तलवार चलाओगे, मुझे बचाओगे क्या? और यदि बचाओगे तो जो प्रभु के वचन में जो कहा गया है कि मेरा सूली पर जाना ज़रूरी है, वो कैसे पूरा होगा? तो देखिए, प्रभु ने कहा तलवार खरीदो, लेकिन प्रभु ने यह भी कहा कि जो तलवार से वार करेगा वो तलवार उस उस पर वार करेगी। और प्रभु ने यह भी पूछा कि देखो, यदि तुम तलवार से मेरी सुरक्षा कर भी लेते हो तो प्रभु का वचन पूरा होना है, वो कैसे हो पाएगा? तो इससे एक बात स्पष्ट है कि प्रभु ने पतरस, प्रभु ने शिष्यों से जो बात कही थी, कपड़ा बेच के तलवार खरीद लेना, उसका मतलब या उसका लक्ष्य कुछ और था, और उस लक्ष्य को शिष्य लोग नहीं समझ पाए। हम भी जब उस पद को पढ़ते हैं तब प्रभु ने तलवार लेने के लिए उनसे जो कहा था उसका कारण नहीं समझ पाते हैं। ये बात मैं याद दिलाना चाहता हूं, जिसका मतलब है कि प्रभु के वचन की हम सही व्याख्या नहीं कर रहे हैं। कैसे व्याख्या करें? यह है प्रभु ने मदद की तो उदाहरण के रूप में बाद में मैं डिटेल में कवर करूंगा। लेकिन मेरे प्रिय भाई और बहनों, नंबर वन, प्रभु के वचन की गलत व्याख्या की जा सकती है जानबूझकर। नंबर दो, अपनी अज्ञानता के कारण या अपने अज्ञान के कारण, जिस तरह से पतरस ने प्रभु के वचन की गलत व्याख्या की थी, उस तरह से हो सकता है कि हम अपने अज्ञान के कारण प्रभु के वचन की गलत व्याख्या करें। तीसरी बात है कि प्रभु का वचन तो बताया जा रहा है, हमको समझ में ही नहीं आ रहा है। ये हमने लूका 24 के 25 में पढ़ा था कि हे बुद्धिहीनों, हे मंद बुद्धियों, तुम इन बातों को नहीं समझते क्या? तो मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, प्रभु के वचन की व्याख्या सही कैसे व्याख्या की जाए, इसको समझना हमारे लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि यदि किस तरह से व्याख्या करनी है ये हम नहीं समझेंगे तो तीन प्रकार से गलतियां हो सकती हैं। नंबर वन, जो लोग जबरदस्ती प्रभु के वचन को तोड़ मरोड़ कर हमारे सामने पेश करते हैं, वो लोग किस तरह से तोड़ मरोड़ रहे हैं ये हमें समझ में नहीं आएगा और हम गलत बात पर विश्वास कर लेंगे। दूसरी बात, दूसरी संभावना यह है कि हम पढ़ रहे हैं, हमको लग रहा है कि हाँ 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 समझ में आ रहा है, जैसे पतरस को लगा था, तलवार चला दिया। नहीं, प्रभु ने यह नहीं कहा था कि तलवार से प्रभु की सुरक्षा करनी है। तीसरी बात यह हो सकती है कि इम्माउस के रास्ते पर जो शिष्य जा रहे थे, सब कुछ प्रभु ने उनको बताया था। साढ़े तीन साल प्रभु ने ये बात उनको बताई थी, लेकिन उन्होंने नहीं समझा। ये तीनों बातें चूँकि हमारे जीवन में हो सकती हैं, और चूँकि ये तीनों चीजें प्रभु के वचन की सही समझ में बाधा डाल सकती है, और इस तरह बाधा डालकर हमारे आत्मिक जीवन के विकास को प्रभावित कर सकती है, इस कारण प्रभु के वचन की व्याख्या हम में से हर व्यक्ति को समझनी चाहिए। जब मैं इतना बता रहा हूँ तो उसके साथ साथ एक चीज और बताना चाहता हूँ। अक्सर लोगों को लगता है कि अरे प्रभु के वचन की व्याख्या बहुत मुश्किल काम है, उसके लिए बाइबल स्कूल जाके स्टडी करनी पड़ेगी और अति विशाल थियोलॉजी लाइब्रेरी जो है उसका इंतजाम करना पड़ेगा। ये सब गलत है। और कई बार इवन प्रचारक लोग इस गलतफहमी को लोगों के मन में डाल देते हैं। आज से कुछ साल पहले की बात है, मैं एक कैंप में संदेश दे रहा था, तो वहाँ पर एक भाई ने पूछा कि प्रभु के वचन की सही व्याख्या करने के लिए मुझे क्या करना होगा। तो हम जितने वक्ता लोग थे उनमें सबसे सीनियर व्यक्ति के हाथ में वो पर्चा पड़ गया क्वेश्चन आंसर आवर के समय, और उन्होंने जो जवाब दिया वो सुन के मैंने सर पीट लिया। उन्होंने कहा, प्रभु के वचन की सही सही व्याख्या करनी हो तो एक काम कीजिए, इंटरनेशनल बाइबल कमेंट्री नाम की एक कमेंट्री है, उसके 40 के करीब वॉल्यूम्स हैं, उसको खरीद लें। उसके बाद पुलपिट कमेंट्री के जो 25 वॉल्यूम है उसको खरीद लीजिए। उन्होंने इस तरह से 4-6 लिस्ट गिनवा दिए। मैं वहाँ बैठ के जल्दी जल्दी कैलकुलेट कर रहा था। उस जमाने में यदि ये सारी किताबें खरीदनी हैं तो कम से कम 2 लाख रुपए का खर्चा होता। मैंने सर इसलिए पीट लिया कि यदि कोई आदमी 2 लाख रुपए इन्वेस्ट नहीं कर सकता तो वो प्रभु का वचन, प्रभु के वचन की व्याख्या नहीं कर पाएगा क्या? इन भाई के कहने का मतलब यह है कि पहले ये करो और उसके बाद प्रभु के वचन की सही व्याख्या कर पाओगे।
तो दो लाख रुपया किताबों के लिए स्पेयर करना तो सिर्फ़ करोड़पति लोग कर सकते हैं। तो क्या करोड़पतियों के अलावा क्या कोई प्रभु का वचन नहीं समझ सकता? दूसरी बात यह है कि जिस भाई ने यह प्रश्न पूछा, वो तो अंग्रेज़ी जानता ही नहीं था। और अंग्रेज़ी में दो लाख रुपए की किताबें खरीदने के बाद क्या वो उसका अचार डालेगा? या पहले उसे स्पोकन इंग्लिश जाके जो है कोचिंग ज्वाइन करके पहले वो स्पोकन इंग्लिश सीखे, उसके बाद रिटर्न इंग्लिश सीखे, उसके बाद कमेंट्री पढ़े। मतलब मकान बेच के कमेंट्री खरीदे, उसके बाद जो बची खुची ज़मीन है वो खरीद के जो है अंग्रेज़ी सीखे, सारी ज़िंदगी बीत जाए और तब भी वो प्रभु के वचन की व्याख्या ना कर पाए। ये बड़े दुर्भाग्य की बात है कि हम में से कई लोगों के मन में ये गलतफहमी है कि प्रभु के वचन के लिए बड़ा तामझाम होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, जब मैं इतना बोलता हूँ तो आप में से कई लोग पूछ सकते हैं कि ब्रदर जॉनसन, आपके पीछे तो बहुत सारी किताबें रखी हुई हैं। देखिए, मेरा कॉल अलग है और उसके लिए ये जो पुस्तकें हैं ये ज़रूरी है, लेकिन प्रभु के वचन की जब मैं व्याख्या करने के लिए बैठता हूँ तब मैं आपको या, यकीन दिलाना चाहता हूँ कि बाइबल, बाइबल डिक्शनरी और एक कंकॉर्डेंस, कंकॉर्डेंस का मतलब जहाँ जिसके द्वारा आप शब्दों को, जैसे नया जन्म है, इस शब्द, ये शब्द कहाँ कहाँ आया है, इन तीनों, इन चीजों को ढूँढने के लिए। जनरली मैं जब प्रभु के वचन की व्याख्या के लिए बैठता हूँ तो बाइबल, बाइबल डिक्शनरी और कंकॉर्डेंस के अलावा किसी चीज का उपयोग नहीं करता। यदि आप गहराई से बाइबल का अध्ययन करते हैं तो इन चीजों से काम चल जाता है। आप पूछेंगे कि कमेंट्री से आपको नफरत है कि? जी नहीं, बिल्कुल नफरत नहीं है। जब हम प्रभु के वचन का अध्ययन कर चुके होते हैं तब उसके बाद दूसरों को प्रभु ने क्या प्रकाश दिया है यदि हम पढ़कर देखते हैं तो अतिरिक्त प्रकाश मिल जाता है। चूँकि मैं एक टीचर हूँ इसलिए ये अतिरिक्त जो प्रकाश है ये मेरी मदद करता है, लेकिन एक सामान्य जीवन व्यक्ति के लिए ये सारे तामझाम इसकी कोई जरूरत नहीं है। और यदि आपको लगे कि यदि ये सब नहीं करेंगे तो गलत शिक्षा में पड़ जाएँगे, ये भी सही नहीं है। आजकल तो अब तो हिंदी में और मराठी में एक से अधिक ट्रांसलेशंस आ गए हैं, तो जब मैं कहता हूँ कि बाइबल होना चाहिए तो एक से अधिक ट्रांसलेशन मिल जाता है और भी अच्छा है। ये बात मैं आपको याद दिला दूँ।
अफसोस की बात यह है कि प्रभु के वचन की सही सही व्याख्या ज़रूरी है। इसको कई बार विश्वासियों से अधिक गैर विश्वासी समझते हैं। इसका उदाहरण प्रभु के वचन में ही हमको मिलता है। प्रेरितों के काम आठवें अध्याय के तीसवें पद से हम इस तरह से पढ़ते हैं। प्रेरितों का काम एक्ट्स ऑफ़ द अपोसल्स पांचवा अध्याय, आठवां अध्याय I am sorry आठवां अध्याय, तीस से इस तरह से पढ़ते हैं। हम वो स्टोरी जानते हैं, जो आ, कुशी इथियोपिया का जो हबशी इथियोपिया का जो आ, खोजा जब रथ में जा रहा था वो यशायाह की पुस्तक पढ़ रहा था। पवित्र आत्मा ने फिलिपुस को भेजा। तीसवें अध्याय में हम देख तीसवें पद में हम देखते हैं फिलिपुस ने उस और दौड़कर उसे यशायाह भविष्यवक्ता की पुस्तक पढ़ते हुए सुना और पूछा कि आप जो पढ़ रहे हैं क्या उसे समझ रहे हैं? महामंत्री था, बहुत ऊँची हस्ती थी। और याद रखें कि कंदाके, रानी कंदाके का जो खजांची था वो कोई और औसत व्यक्ति नहीं था। अति बुद्धिशाली, अति ज्ञानी, अति विश्वस्त, बुद्धि और ज्ञान से परिपूर्ण व्यक्ति था। उसने तुरंत जवाब दिया, जब तक कोई मुझे ना समझाए तो मैं कैसे समझूँगा? देखिए, कई बार गैर मसीही लोग इस बात को हमसे ज़्यादा समझते हैं और मानने के लिए तैयार हैं कि प्रभु का वचन प्रॉपरली समझाया जाना चाहिए। उसने फिलिपुस से अनुरोध किया कि चढ़कर मेरे साथ रथ में विराजें। मतलब उस गैर मसीही को यह तो मालूम था कि कोई समझाए तभी समझ में आएगा। उसके बाद उसने उसने इस बात को भी समझा कि जो इतना पूछ रहा है, दौड़ के रथ के बगल में आ गया और एक मंत्री के रथ के बगल में आ गया और जो पूछ रहा है तो उसको ज़रूर इस विषय का ज्ञान होगा, इसलिए उसने विनती की कि चढ़कर मेरे पास बैठिए। चौतीसवें पद में हम क्या पढ़ते हैं? चौतीसवें पद में इस पर खोजे ने फिलिपुस से पूछा, मैं आपसे विनती करता हूँ, यह बता दीजिए कि भविष्यवक्ता किसके बारे में कह रहे हैं, अपने बारे में या किसी दूसरे के विषय में? तब फिलिपुस ने अपना मुँह खोला और इसी शास्त्र से आरंभ करके उसे यीशु का शुभ संदेश सुनाया।
यहाँ दो बातें मैं आपके जानकारी में रखना चाहता हूँ। यहाँ एक प्रस्ताव कई लोगों को बहुत ताज्जुब में डालता है, वो है फिलिपुस ने अपना मुँह खोला। नए नियम में कई बार मुँह खोला शब्द आता है। हम जानते हैं कि मुँह खोले बिना कोई बोल नहीं सकता है, तो फिर काहे को जबरदस्ती नया नियम में कहता है कि मुँह खोला। ये यूनानी भाषा में एक आलंकारिक प्रयोग है जिसका अनुवाद हमारी भाषा में नहीं हो सकता। जहाँ भी ये शब्द आता है, प्रभु यीशु ने अपना मुँह खोला और बोला, उसका मतलब यह है, उसका, उस आलंकारिक यूनानी भाषा में उस आलंकारिक प्रयोग का मतलब यह है कि आधिकारिक तरीके से सिखाया या आधिकारिक तरीके से बोले। तो जब यहाँ लिखा है कि फिलिपुस ने अपना मुँह खोला, तो उसका आलंकारिक भाषा का मतलब यह है कि फिलिपुस ने आधिकारिक तरीके से बताया और इसी शास्त्र से आरंभ करके यीशु का शुभ संदेश सुनाया। तो एक हबशी जो कि एक गैर मसीही था और गैर यहूदी था, उसने इस बात को अच्छी तरह से समझा कि व्याख्या करना जरूरी है, और उसने ये भी समझा कि ये व्यक्ति जो मुझसे ये ऐसा प्रश्न पूछ रहा है, जरूर वो व्याख्या करना जानता होगा। बुलाकर अंदर बैठा कर सुना, और हम जानते हैं कि इस तरह से इथियोपिया में वो प्रभु यीशु का पहला शिष्य बना। यहाँ दो चार बातें और मैं ऐतिहासिक जोड़ देना चाहता हूँ मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, क्योंकि हम जब प्रभु के वचन का अध्ययन करते हैं तो इसके पहले भी मैं कई बार बता चुका हूँ कि उसके व्यावहारिक पहलू, प्रैक्टिकल साइड, वो भी तो हमको समझना चाहिए। और इसीलिए मैं ये सारी कथा कहानियाँ, इतिहास आपको बताता जा रहा हूँ। इतिहास इस बात की गवाही है कि ये जो हबशी है, ये जो खोजा है, जो ना पुरुष था ना स्त्री थी, ऐसे लोगों को खोजा कहा जाता था। कभी-कभी राजा के मंत्रियों को भी खोजा कह दिया जाता था, लेकिन जनरली खोजे का मतलब यह है कि वो ना पुरुष था ना स्त्री था। ऐसे व्यक्ति ने जब प्रभु का शुभ संदेश ग्रहण किया तो इथियोपिया में जाकर उसने यह संदेश सबसे पहले अपने परिवार वालों को और उसके बाद मित्रगणों को सुनाया। इसका परिणाम क्या हुआ कि इथियोपिया में एक बहुत बड़ी क्रिश्चियन कम्युनिटी बन गई।
और प्रभु यीशु के जो चेले थे, शिष्य थे और जो प्रेरित लोग थे, इनमें से कई लोगों ने जब सुना कि इथियोपिया में इस तरह से प्रभु के नाम की गवाही दी जा रही है, और जब उन्होंने सुना कि प्रभु का शुभ संदेश इथियोपिया में फैल रहा है, तो इनमें से कई लोग उस समय तक नए नियम की जितनी पुस्तकें लिखी गई थीं, उन पुस्तकों को और पुराने नियम की जितनी पुस्तकों को वो लोग आसानी से ढोकर ले जा सकते थे, इतनी पुस्तकों को इथियोपिया में ले जाकर इथियोपिया में जो मसीही कम्युनिटी है उनको प्रभु का वचन सिखाया। इसका परिणाम यह हुआ कि पहली शताब्दी में ही इथियोपिया मसीही विश्वासियों का एक बहुत बड़ा केंद्र बन गया। मामला यहाँ पर खत्म नहीं होता है। जब इथियोपिया मसीही विश्वासियों का एक बहुत बड़ा केंद्र हो गया, तो इथियोपिया के स्थानीय विश्वासियों ने यह आग्रह किया कि प्रभु का वचन यूनानी भाषा के बदले हमारी मातृभाषा में हमको मिले। और जब प्रभु के शिष्यों ने ये देखा, शिष्यों से मेरा मतलब बारह शिष्यों से नहीं है, प्रभु के अनुयायियों से है। जब प्रभु यीशु के अनुयायियों ने ये देखा कि इथियोपिया में इतनी बड़ी मसीही कम्युनिटी है, और जब उन्होंने देखा कि इतनी बड़ी मसीही कम्युनिटी प्रभु यीशु के वचन को, मतलब पुराने नियम की पुस्तकों को और नए नियम की पुस्तकों को इथियोपिया की भाषा में चाहती है, तो इनमें से कई लोगों ने अपने जीवन को समर्पित करके उस समय तक उपलब्ध परमेश्वर के वचन का, पुराने नियम का और नए नियम का अनुवाद इथियोपिया की भाषा में किया। और इतिहास हमारा गवाह है कि उसके बाद नए नियम की जो जो पुस्तकें लिखी गई, उन उन पुस्तकों का अनुवाद जल्दी जल्दी इथियोपिया की भाषा में हुआ। परिणाम क्या है? पिछले अध्याय में प्रिय भाइयों और बहनों, मैंने आपको ये बात याद दिलाई थी कि पुराने नियम और नए नियम के पैंतालीस हजार मैन्युस्क्रिप्ट्स आज उपलब्ध हैं।
मैं वहाँ पर इतना बोलकर छोड़ गया था। आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दुनिया के प्रभु के वचन के, दुनिया के जो प्राचीनतम मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं या प्राचीनतम जो पांडुलिपियाँ हैं, उनमें एक मुख्य हिस्सा इथियोपिया की भाषा में है। और वो भाषा जो आज से 2000 साल पहले बोली जाती थी, परमेश्वर के वचन के प्रति समर्पित वैज्ञानिकों ने उस भाषा को सीखकर उस भाषा की पांडुलिपियों को प्रभु के वचन की अन्य भाषा में जो पांडुलिपियाँ उनसे तुलना की, जिससे हमको पता चले कि प्रभु का वचन एक्यूरेटली क्या कहता है। मैं इसके साथ क्लोज करना चाहता हूँ क्योंकि एक और पॉइंट के लिए अब समय नहीं बचा है। मेरे प्रिय भाई, मेरी प्रिय बहन, जब ये बात आपको बताई जाती है कि प्रभु के वचन की व्याख्या आपको सीखनी चाहिए, तब इसको हल्के से ना लें। एक गैर मसीही जिसमें, जिसने जीवन में किसी मसीही को नहीं देखा था और कुल मिलाकर एक मसीही से कुछ घंटे उसकी चर्चा हुई थी। फिलिपुस ने उस-, उसको शुभ संदेश सुनाया, उसने बपतिस्मा लिया और बपतिस्मा लेते ही फिलिपुस को पवित्र आत्मा वहाँ से उठाकर ले गए। लेकिन एक व्यक्ति के जीवन में कुछ घंटे जब सही व्याख्या उसको दी गई, उसका असर क्या हुआ? उस व्यक्ति के द्वारा इथियोपिया नाम के एक संपूर्ण प्रदेश में मसीही विश्वास फैल गया और उस विश्वास के फैलने के कारण तमाम सारे प्रभु के अनुयायियों को भाग भाग कर इथियोपा, इथियोपिया पहुंचकर उन लोगों को शिक्षा देनी पड़ी। और उसका परिणाम क्या हुआ कि इथियोपिया में या उसकी भाषा में परमेश्वर के बाइबल, परमेश्वर के वचन का अनुवाद हुआ। मैं और आप जब प्रभु के वचन की सही व्याख्या सीख लेते हैं और जब ये सही व्याख्या हम दूसरों को देते हैं, तो याद रखें कि उसका असर सिर्फ मुझ तक, आप तक या उन लोगों तक सीमित नहीं रहता है जिनको हम प्रभु का वचन सिखा रहे हैं। क्यों? संभावना इस बात की है कि आप जो सिखा रहे हैं उसको सुनने वालों में एक युवा है जो उसको सुनने के बाद इतना उत्साह होता है कि वो अपना सारा जीवन प्रभु के वचन के लिए अर्पित करता है, उसको फैला देता है। इस बात की संभावना है कि आपका वचन जो सुन रहे हैं उनमें एक युवती है जो नौकरी के लिए फाइनली ऐसे जगह फंस जाती है जहाँ एक भी मसीही नहीं है।
ऐसी सैकड़ों युवतियाँ हुई हैं जो ऐसी जगह पर फंसी नौकरी के लिए जहाँ और कोई मसीही नहीं है। इनमें से हर युवती ने प्रभु के वचन को वहाँ उन लोगों को सिखाने के द्वारा प्रभु के लिए एक बहुत बड़ी टेस्टमनी खड़ी कर दी है। तो इस कारण ना तो प्रभु के वचन की व्याख्या को हम हल्के से लें, न ही व्याख्या का जो असर हमारे जीवन पर और दूसरों के जीवन पर और प्रभु के वचन के और प्रभु के शुभ संदेश के प्रचार प्रसार में होता है, इसकी हम उपेक्षा ना करें। इन बातों को समझने के लिए और प्रभु के वचन की सही सही व्याख्या करना सीखने का जो मामला है, उसको हम गंभीरता से लें। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।